नमस्कार साथियों, Stock investing में आपका स्वागत है। साथियों, किसी भी कंपनी को खरीदने से पहले उनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है कि कंपनी क्या काम करती है और किस किस देशों में कारोबार करती है। अगर आप इन सभी चीज़ों से आप संतुष्ट हैं या फिर जान लें तो उनके बारे में ये जानने की कोशिश करें कि उसका फंडामेंटली और बैलेंस शीट कितना स्ट्रांग है। अगर अगर आपको फंडामेंटली और बैलेंस शीट समझ में नहीं आए तो उनके बदले में आप दो चीज़ देखना ज़रूरी है। एक, आप चार्ट देखें और दूसरा फाइनेंशियल ट्रेंड देखें। इससे क्या होगा, अगर आप फंडामेंटली अगर समझ नहीं पाएंगे तो आप चार्ट को देख के समझ पाएंगे कि ग्रीन बॉटम बनाते हुए ऊपर की ओर जा रही है या फिर रेड बटन बनाते हुए नीचे की ओर आ रही है। जैसे कि आपको एक एग्जांपल के तौर पर हम बता दें, अगर आपको लॉन्ग टाइम के लिए शेयर इन्वेस्ट करना है, किसी भी कंपनी का शेयर खरीद के लॉन्ग टाइम के लिए अगर इन्वेस्ट करना है तो आपको एक से लेके एक से लेके पाँच साल का चार्ट देखना है। अगर आप चार्ट देख के संतुष्ट हो जाएं तो फाइनेंशियल ट्रेंड भी देखना बहुत ज़रूरी होता है। तो हम आपको एक एक चीज़ बारीकी से बताएंगे, तो आप हमारे वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें और कमेंट भी करें अगर और भी आपको डीप में जानना हो तो। तो हम आपको शॉर्ट में बता दें दोस्तों कि आज हम बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी के बारे में। ये कंपनी काम क्या करते हैं, तो हम बता दें ये IT sector की कंपनी है और इसका हेड क्वार्टर जो है वो बंगलौर में है। और ये कंपनी का अगर बात करें अगर स्थापना की तो 2011 में हुई थी और इसका फाउंडर जो है अशोक सुट्टा जी हैं। ये अशोक सुट्टा वो इंसान है जो infosys और विप्रो को इतनी बड़ा मुकाम पे आज पहुंचाए हुए हैं। ये अशोक सुट्टा जी दोनों कंपनियों में काम किए हुए थे। और अगर बात करें ये कंपनियां कुल मिला के पांच देश में कारोबार करती है, जैसे कनाडा हो गया, सिंगापुर हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूनाइटेड स्टेट हो गया। तो कुल मिला के ये कंपनी पांच देशों में कारोबार करती है। तो अगर आप देखें कि ये कंपनी की पिछले पाँच महीने में ये कंपनी पाँच गुना दे चुकी है। तो हम आपको बताएंगे, आप हमारे चार्ट पे चलिए, पहले चार्ट हम आपको दिखाते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम गूगल की वेबसाइट पे हैं और बात कर रहे हैं हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी लिमिटेड के बारे में। ये कंपनी अगर देखें एक दिन में भी बाईस रुपया दस पैसा का जंप देखने को मिला है। और अगर आप पाँच दिन की भी देखें तो कंपनी पाँच दिन में कंपनी अगर देखें लास्ट टाइम सत्रह रुपया उनचास रुपया पचास पैसे से छः मई को अचानक से आप देखें तो आठ सौ उनचास रुपया पे पहुंच गया था। मतलब एक दिन में इतना का फासला हुआ था, क्योंकि उस दिन कंपनी नौ परसेंट का जंप देखने को मिला था कंपनी में। और अगर वन मंथ की बात करें तो कंपनी आप देखें कंपनी कहाँ थी, कंपनी छः सौ इक्कीस पे ट्रेड कर रही थी, लेकिन आज के डेट में कंपनी कहाँ ट्रेड कर रही है, तो आठ सौ बत्तीस पे। अगर मैक्सिमम सिक्स मंथ का अगर आप चार्ट देखें तो कंपनी तीन सौ बारह से आज कंपनी एक सौ छियासठ परसेंट का आपको बेनिफिट दिया। अगर आप छः महीना पहले अगर आप शेयर को खरीदे हुए होते हैं तो आपको आज के डेट में प्रति शेयर के हिसाब से पाँच सौ बीस रुपया प्रति शेयर आपको बेनिफिट देखने को मिलता। अब हम बात करें दोस्तों मैक्सिमम चार्ट की। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैक्सिमम चार्ट अनुसार ये कंपनी कब लिस्टेड हुई थी, तो तीन सौ अंठावन रुपया सत्तर पैसा पे अठारह सितंबर 2020 को ये चार्ट अनुसार कंपनी उस समय से अब तक में कंपनी कितने परसेंट का फायदा दिया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कंपनी आपको कुल मिला के एक सौ एक परसेंट का एक सौ एक परसेंट का फायदा दिया है, एक सौ बत्तीस परसेंट का। तो हमको देखना कितना है, एक से पाँच साल तक का, क्योंकि हमें लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्ट करके रखना है। आप देखें तो पाँच साल में कंपनी हाल फिलहाल में लिस्टेड हुई तो पाँच साल तक का चार्ट रिकॉर्ड है भी नहीं। तो अगर आप देखें एक साल में कंपनी जब इतनी अच्छी खासा प्रॉफिट कर रही है तो कंपनी आगे चल के भी करेगी। इसको कहते हैं मनगढ़ंत कहानियाँ। अब इनसे जब संतुष्ट हैं तो फाइनेंशियल ट्रेंड भी देखना जरूरी होता है। चलिए हम आपको फाइनेंशियल ट्रेंड दिखाते हैं Happiest minds का। जैसा कि आप देख पा रहे हैं फाइनेंशियल ईयर 2018 और 19 में तो कंपनी रेवेन्यू में तीस पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट का रेवेन्यू में बढ़ोतरी की थी और प्रॉफिट में दो सौ आठ परसेंट का प्रॉफिट हुआ था। अगर हम फाइनेंशियल ईयर 2019 और 20 का देखें तो कंपनी रेवेन्यू में 68 पॉइंट का, eighteen point sixty eight percent का बढ़ोतरी किया था और प्रॉफिट देखें तो 404 परसेंट का। हमें कुल मिला के ये देखा जाए कंपनी जैसे हम देख रहे हैं कंपनी का दो साल का रिकॉर्ड जो देखें कंपनी हर हिसाब से कंपनी बेनिफिट कर रही है, उस हिसाब से ये कंपनी अच्छी है। तो ये क्या थी, ये शॉर्ट के लिए था। अगर आपको और भी डीप में जानना है तो हम आपको लेके चलते हैं बैलेंस शीट पे। कंपनी का अगर मार्केट कैप देखें तो कम मार्केट कैप जो है बारह हज़ार दो सौ बयालीस करोड़ का है और पीई देखें तो eighty, eighty five point six है और आर ओ सी देखें तो बयालीस पॉइंट एट परसेंट है और करेंट प्राइस देखें तो आठ सौ चौंतीस रुपया है और बुक वैल्यू देखें तो इकतीस पॉइंट सिक्स है और आर ओ ई देखें तो आर, आर ओ सी ई देखें तो आपको eighty three point zero percent देखने को मिलेगा। और हाई एंड लो की अगर हम बात करें तो हाई जो है आठ सौ उनसठ रुपये का है और लो जो है दो सौ छियासी रुपया का है। ये आपको बता देते हैं जनवरी के आसपास का था और कंपनी हाल फिलहाल में लिस्टेड हुई तो डिविडेंड यील्ड का है नहीं और फेस वैल्यू कंपनी का दो है। हालांकि हम आपको बता दें कि कंपनी के प्राइस के हिसाब से फेस वैल्यू बहुत कम है। और कंपनी की सबसे बड़ी बात क्या है, ये IT sector की कंपनी है और ऑलमोस्ट डेट फ्री है। कोई भी कंपनी आपको IT sector की कुछ ना कुछ उसमें आपको कर्ज देखने को मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, कंपनी में कोई भी तरह का कर्ज नहीं है। तो आप बिल्कुल निफिकिर होके इस कंपनी में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो हम आपको बताएंगे, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा कि कितना पैसा इन्वेस्ट करना है। तो आपको एक 30 साल या 20 साल में या फिर 15 साल में क्या टारगेट रहेगा इसका। अगर हम इसका कॉम्पिटिटर की अगर बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे एम पैस प्रॉफिट एंड लॉस में देखें सेल्स अगर कंपनी का 2000 मार्च 2019 से मार्च 2020 में कंपनी देखिए लगभग 100 करोड़ का ज़्यादा अंतर देखने को मिल रहा है। अगर उस हिसाब से कंपनी का प्रॉफिट भी तो देखना पड़ेगा ना, तो कंपनी का प्रॉफिट आप अगर देखें तो 19 और 20 में जैसा कि आप देख पा रहे होंगे तो एक दो, मार्च 2019 में 14 करोड़ का कमाई किया था और अगर मार्च 2020 की बात करें तो 72 करोड़ का। तो ये थी बैलेंस शीट। अगर हम बात कैश फ्लो की अगर बात करें तो कंपनी के पास कैश अगर देखें तो कंपनी के पास 27 करोड़ का कैश अभी जमा है। और अगर हम प्रमोटर की हिस्सेदारी देखें, जैसा कि आप देख पा रहे हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो प्रमोटर के पास जो है वो 53.25% है और एफ आई वाले के पास 7.07% है। हालांकि एफ आई वाले अपने हिस्सेदारी को घटाया है और अगर डोमेस्टिक वाले की बात करें तो डोमेस्टिक वाले अपने हिस्सेदारी को बढ़ाया है और जो बची माल है वो पब्लिक के पास है 32.30%। तो ये थी कुछ अहम बात। अगर क्वार्टरली फाइनेंशियल दिसंबर 2020 की अगर आप देखें तो रेवेन्यू में 12.44% का बढ़ोतरी है किया है और नेट इनकम देखें तो संतानवे पॉइंट वन फाइव परसेंट और अर्निंग पर शेयर देखें तो 80% के हिसाब से और नेट प्रॉफिट मार्जिन देखें तो लगभग 75% के हिसाब से कंपनी ग्रोथ की थी। और हाँ, आपको बता दें कि सेंसेक्स और निफ्टी में अभी उतार चढ़ाव जारी है। अगर आप पैसा इन्वेस्ट करें तो कम अमाउंट इन्वेस्ट करें, जैसे कि आपके पास लाख रुपया हो तो आप उनका 20% हो सके तो आप 15% लगाना, 10% लगाना, लेकिन आप आधा या फिर पूरा पैसा एक बार में कभी मार्केट में मत लेकर आइएगा, ना तो लोन लेके ना तो कर्ज लेके, सिर्फ एसआईपी या फिर आपके पास वो पैसे जो एक्स्ट्रा है, जो फिजूल है, वो पैसा share market में इन्वेस्ट करें तो आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। आप कर्ज लेके बिल्कुल भी पैसा इन्वेस्ट ना करें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं हम हैं मनी कंट्रोल के वेबसाइट पे और मनी कंट्रोल के जो यूजर हैं वो सतासी परसेंट लोग कह रहे हैं बाय करके चलना है और तेरह परसेंट लोग कह रहे हैं सेल करके चलना है। हम आपको बता दें कि सेल और बाय में आपको करना क्या है, आप खरीदें लेकिन एसआईपी के तौर पे खरीदें, क्योंकि आज के डेट में लगभग साढ़े आठ सौ या फिर आठ सौ सत्तर, आठ सौ उनासी रुपये का एक शेयर है।
तो हम और आप छोटे रिटेलर इतने महंगा सौ क्वांटिटी एक बार में तो खरीद नहीं सकते हैं। हो सके आप हर मंथ एक एक क्वांटिटी या फिर दो दो क्वांटिटी खरीद के इकट्ठा करें और आने वाले समय में जब आपके पास एक सौ, डेढ़ सौ, दो सौ क्वांटिटी हो जाएंगे तो आपके पास बहुत सारा देखने को मिलेगा कि भाई आगे चल के हम इससे कुछ धन अर्जित कर सकते हैं। और हम आपको बता दें, अगर आप अभी नहीं ले पा रहे हैं तो आप अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर रखें। और आपको बता दें कि इंट्रिंसिक वैल्यू बाय अभी कंपनी का शेयर अभी महंगा है, तो खरीदते समय आप ये ध्यान रखें और एक बार रिसर्च खुद से भी करें। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड लाइक भी करें। और अगर आपको प्रिंस एंड प्रिंस प्रिंस पाइप पे अगर वीडियो नहीं देखें तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, वहाँ आपको अच्छा खासा उसके लिए भी बताया गया। तो धन्यवाद दोस्तों।